तो आज हम पढ़ेंगे अलवर में किस वंश ने शासन किया। तो दोस्तों अलवर को पहली चीज़ है कि अलवर कहाँ पे आता है मैप में, यहाँ पे अलवर। तो अलवर को क्या कहते हैं? राजस्थान का सिंह द्वार। सिंह द्वार क्या होते हैं कि यहाँ से तो प्रवेश द्वार है, फिर इसके आगे सिंह की तरह इसकी आकृति बनी हुई है मैप में। अब दोस्तों पढ़ते हैं किस वंश ने शासक किया था। तो दोस्तों यहाँ पर जो नरू था, एक व्यक्ति नाम था नरू, इसी का वंशज था प्रताप सिंह। क्या था? प्रताप सिंह। इसने अलवर में नरुका वंश की स्थापना की। कौन सा वंश बोलेंगे यहाँ पे? नरुका वंश। तो एग्जाम में आ जाए कि नरुका वंश किस रियासत से संबंधित है, तो अलवर से। तो दोस्तों इसने निर्माण करवाया था मालाखेड़ा, मालाखेड़ा दुर्ग का, जो अलवर में बना हुआ है। इसके बाद आता है बख्तावर सिंह। बख्तावर सिंह आ गया। इसने क्या किया, 1803 में अंग्रेजों से संधि कर ली। क्या कर ली? संधि। इसकी मृत्यु के बाद आते विनय सिंह और एक होता है बलवंत सिंह। ये दोनों में क्या था, ये तो इसका भतीजा था और ये इसकी पासवान रानी का बेटा था। पासवान मतलब जो दासियाँ होती थी उस दासी का बेटा था और ये दासी के साथ इसका चक्कर था, तो उससे उत्पन्न ये बलवंत सिंह हुआ था। तो इन दोनों को ही राजा बना दिया गया। लेकिन कुछ टाइम के बाद ये थोड़ा चालू आदमी था विनय सिंह, तो इसने इसको हटा दिया और खुद राजा बन गया विनय सिंह। तो इसने क्या करवाया, इसने करवाया silised jhil का निर्माण। सुना होगा आपने, ये भी अलवर में ही है। एक दूसरा कराया, ये बख्तावर सिंह है, इसकी रानी थी, उसका नाम था मुंशी। तो उसकी याद में विनय सिंह ने munshi maharani ki chatri बना दी। और कितने खंभों की है? 80 खंभों की। कहाँ पर बनवाई? अलवर में। तो एग्जाम में आ सकता है कि 80 खंभों की छतरी कहाँ है? अलवर में। munshi maharani ki chatri किसने बनवाई? तो विनय सिंह ने। तेरी माँ का। और दोस्तों अलवर है, alwar chitrasheli, chitrasheli का svarnkaal भी इसी का ही माना जाता है, विनय सिंह का ही। अब दोस्तों अगला शासक पढ़ते हैं हम, जय सिंह। इसने क्या किया कि नरेंद्र मंडल था, उसका क्या किया इसने, नामकरण। और जो प्रथम गोलमेज अभ्यारण्य, वो प्रथम सॉरी प्रथम गोलमेज सम्मेलन हुआ था उसमें भाग लिया था इसने। और अगला आता है तेज सिंह।
ये थोड़ा मुख्य है क्योंकि इसके समय राजस्थान का एकीकरण हुआ था और इसके समय अलवर को मत्स्य संघ में मिलाया गया था, जो एकीकरण का प्रथम पहला चरण था। और इसकी राजधानी भी अलवर को ही बनाया गया था, लेकिन इसको राज प्रमुख नहीं बनाया गया। क्यों नहीं बनाया गया? क्योंकि इस पर गांधी जी की गांधी जी की हत्या का आरोप था। अब आप लोग बोलोगे कि सर गांधी जी की हत्या तो नाथूराम गोडसे ने की थी 1948 में, आज़ादी के एक साल बाद। तो मैटर ये है कि गांधी जी की हत्या से दो तीन महीने पहले ये नाथूराम गोडसे इस तेज सिंह के पास चार पाँच दिन रुक के गया था। तो सरकार को शक हुआ कि इस तेज सिंह का भी इसमें हाथ हो सकता है गांधी जी की हत्या में, लेकिन बाद में इसे निर्दोष साबित कर दिया गया। तो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो समझ आएगी, समझ आए तो लाइक मत करिए। और एक बात और।